वीडियो में बात करने वाले हैं bihar शिक्षक बहाली से जुड़े एक लेटेस्ट अपडेट, प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह का एक बार फिर से एक नया स्टेटमेंट। हालांकि आपको बता दें कि अभी 2011 में टीईटी पास अभ्यर्थियों के द्वारा जो है माननीय पटना हाईकोर्ट में एक नया केस फाइल किया गया है। वहीं दूसरी तरफ प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह का सभी अभ्यर्थियों से अपील है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि bihar शिक्षक बहाली जो है हर हाल में होगी। जी हाँ, प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह सभी अभ्यर्थियों से अपील किया है कि आप सभी अभ्यर्थी घबराए नहीं। आप सभी अभ्यर्थियों से ये सबसे बड़ी अपील की गई है कि नए व पुराने केसों पर आप सभी अभ्यर्थी ध्यान नहीं दे। जी हाँ, आपको बता दें bihar में शिक्षकों की बहाली हर हाल में होगी, नए व पुराने केसों पर ध्यान नहीं दे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि शिक्षा विभाग ये भी कह रहे हैं कि दिसंबर वाला जो सीटेट का जो पटना हाईकोर्ट का जो पटना हाईकोर्ट में मैटर है, जो भी पटना हाईकोर्ट का फैसला आएगा उसका वे सम्मान करते हुए आगे बढ़ेंगे। दूसरी तरफ उनका ये भी स्टेटमेंट आ रहा है कि आप सभी अभ्यर्थी जो है केस पर ध्यान नहीं दे। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या जो अभ्यर्थी जो है उनको शिक्षा विभाग के भरोसे बैठ जाना चाहिए या फिर इन केसों पर ध्यान देना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि इन केसों जो भी केस हो रही है इन पर ध्यान देना चाहिए, आपको लग रहा है कि आप शिक्षा विभाग के भरोसे आपको नहीं बैठना चाहिए, तो सबसे पहले आप सभी अभ्यर्थियों से रिक्वेस्ट है कि दिसंबर सीटेट वाला जो केस है इस केस में जो है आप कोर टीम को सहयोग कर दे। इसके बाद जो है आपको याद होगा कि 2011 वाला अभ्यर्थी भी जो है केस किए हैं प्राथमिकता को लेकर के। आपको लग रहा है केस को लेकर के कि नहीं, अगर आपसे आप जो है इसके आ, केस करने से आपकी बहाली प्रभावित हो सकती है, तो आपको लग रहा है कि इंटरवेनर इसमें भी बनना चाहिए, तो आप सभी अभ्यर्थी जो है अपना सुझाव जरूर दे। फिलहाल प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह आप सभी अभ्यर्थियों से अपील किया है कि आप सभी अभ्यर्थी नए व पुराने केसों पर ध्यान नहीं दे। तो फिलहाल जो है आप सभी अभ्यर्थी को ध्यान देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए, आपसे बेटर कोई नहीं जान सकता है। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। Thank you.